प्यारे बच्चों, आप सभी जानते हैं कि हम अपने आज़ादी का पिछहत्तरवां वर्ष मना रहे हैं, आज़ादी का अमृत महोत्सव मनाकर। इसमें हमने अपने देश के बारे में कई ऐसे जानकारियाँ प्राप्त करी हैं जो हमें अभी तक नहीं पता थी। साथ ही Ek Bharat Shreshtha Bharat क्लब के तहत हमने अपने पार्टनर स्टेट के बारे में बहुत कुछ जाना। अपने पार्टनर स्टेट के बारे में हमें कितनी नई नई चीज़ें सीखने को मिली है। और आगे भी हम अपने पार्टनर स्टेट के बारे में नई चीज़ें जानेंगे, उन्हें समझेंगे और खूब सारी विचार साझा करेंगे। आज हम जानेंगे हरियाणा में पाए जाने वाले कुछ अनूठे पौधों के बारे में। आप सभी जानते हैं पेड़ पौधे हमें प्राणवायु ऑक्सीजन देते हैं, लकड़ी देते हैं, फल, फ्रूट, सब्जियाँ, अनाज और बहुत अन्य उपयोगी वस्तुएँ हमें पेड़ों पौधों से प्राप्त होती है। आज हम जानेंगे कुछ अनूठे पौधे जो कि औषधीय गुण से युक्त होते हैं, यानी मेडिसिनल प्रॉपर्टीज लिए हुए होते हैं। तो आइए जानते हैं हम कुछ ऐसे मेडिसिनल प्लांट्स यानी औषधीय पौधे जो हमारे घर में आ, या आसपास हम प्रायः देखते हैं। सबसे पहला है अदरक। अदरक का इस्तेमाल प्रायः सभी घरों में भारत में किया जाता है। अदरक यानी जिंजर को हम चाय में उबाल कर या काढ़े के रूप में लेते हैं। अदरक शहद जो है कफ कोल्ड यानी खांसी जुकाम में लाभकारी होता है। इसके साथ ही अपच आदि कई परिस्थितियों में अदरक लाभकारी होता है। दूसरा जो मेडिसिनल पौधा है वह है हल्दी। हल्दी का इस्तेमाल स्किन इन्फेक्शंस यानी जो हमारी त्वचा संबंधी रोग है उसमें कुछ हद तक किया जाता है। यह एक अच्छा एंटीबायोटिक है, साथ ही इसका इस्तेमाल भी खांसी जुकाम में किया जाता है। फिर बात करते हैं नीम की। नीम के पौधे हमारे आसपास के वातावरण में प्रायः देखे जाते हैं। नीम भी हमारी त्वचा के लिए बहुत अच्छा माना जाता है। कई वैद्य ये कहते हैं कि यह शुगर यानी डायबिटीज के रोग के निवारण में भी हमारे लिए लाभकारी होता है। फिर बात करते हैं तुलसा यानी बेसिल की, होली बेसिल और नॉर्मल बेसिल। तुलसा भी हमारे घर में प्रायः देखी जाती है। इसका इस्तेमाल भी कफ, कोल्ड, अपच में अधिकतर किया जाता है। अब हम जानते हैं आंवले के बारे में। आंवले की कैंडी, आंवले का मुरब्बा, चटनी, अचार हम सब बहुत पसंद करते हैं। क्या आप जानते हैं आंवला बहुत सारे पौष्टिक तत्वों से भरपूर होता है। विटामिन सी आंवले में अच्छे अच्छी मात्रा में पाया जाता है। आंवला पाचन संबंधी विकारों को दूर करने में अहम भूमिका निभाता है। साथ ही ये हमारे शरीर में रोग प्रतिरोधक क्षमता को भी बढ़ाता है। हमें आंवले का निरंतर इस्तेमाल करते रहना चाहिए। अब पढ़ते हैं हम अश्वगंधा के बारे में। अश्वगंधा का इस्तेमाल बहुत प्राचीन काल से औषधीय पौधे के रूप में किया जाता है। उच्च रक्तचाप, कैंसर जैसे बीमारियों में इसका इस्तेमाल किया जाता है उनके निवारण के लिए। अब हम पढ़ते हैं मोरिंगना यानी सहजना। सहजना की पत्तियाँ जो हैं वो लौह तत्व से भरपूर होती हैं, तो यह हमें अच्छी मात्रा में लौह तत्व प्रदान करती हैं। इसके अलावा अस्थमा के रोग में भी वैद्य इसको लाभकारी मानते हैं। सबसे पहले हम जानते हैं ब्राह्मी के बारे में। ये है ब्राह्मी बच्चों। पुरातन काल से ही भ्रामरी मेमोरी एनहेंसर यानी याददाश्त को तेज करने वाली जड़ी बूटी के नाम से जानी जाती है। साथ ही साथ ये भी माना जाता है कि ब्राह्मी का इस्तेमाल करके मस्तिष्क को शांत किया जा सकता है। अपने आसपास प्राय अगर हम देखें तो एलोवेरा यानी ग्वार पाठा हमें सामान्यतः नजर आता है। एलोवेरा का इस्तेमाल स्किन यानी त्वचा संबंधी प्रॉब्लम्स के लिए किया जाता है। साथ ही साथ कहीं जल जाए या हल्का कट जाए तो उस पर भी एलोवेरा काफी असरकारी होती है। इसके अलावा पाचन संबंधी विकारों में भी कई वैद्य इसे असरकार बताते हैं। ये है हमारा नेक्स्ट मेडिसिनल यानी औषधीय पौधा जो प्रायः बहुत अच्छे से पहचाना जाता है और इसे इम्यूनिटी बूस्टर यानी एनहांसर ऑफ इम्यूनिटी यानी रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने वाला पौधा के रूप में पहचाना जाता है। साथ ही साथ गिलोय बुखार में भी कई वैद्य जो है इसे लाभकारी बताते हैं। इसके अलावा यदि किसी प्रकार का जोड़ों में दर्द हो या किसी प्रकार के मधुमेह का विकार हो तो उसमें भी कई वैद्य इसको लाभकारी बताते हैं। प्राय औषधीय पौधों के उपयोग को बढ़ावा देने के लिए हरियाणा सरकार विभिन्न योजनाएँ चला रही है। इनमें से कुछ योजनाओं के बारे में इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। पहला है आंवला व सुहजना लगाओ अभियान। आंवला और सुहजना, इन दोनों के गुण हमने अभी पढ़े। आंवला और सुहजना के इतने लाभ हैं कि इस लाभ को जनता तक पहुँचाने के लिए और जनता को जागरूक करने के लिए यह अभियान चलाया गया है। यथासंभव हमें भी अपना योगदान इस योजना में देना चाहिए। इसके साथ ही दूसरा जो योजना जिसके बारे में मैं इस वीडियो में बताऊँगी वह है गूगल गुग्गल को बढ़ावा देने के लिए, गुग्गल की खेती को बढ़ावा देने के लिए भी हरियाणा सरकार अभियान चला रही है। गुग्गल प्राचीन काल से औषधीय गुणों के लिए जाना जाता है। ये माना जाता है कि गुग्गल में एंटी कोलेस्ट्रॉल, एंटीबायोटिक और एंटी इंफ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज यानी गुग्गल जो है वो इन तीनों में बहुत अच्छा है। तो हमें इसके बारे में जानकारी प्राप्त करके जितना हो सके अधिक से अधिक औषधीय पौधे अपने आसपास हो सके तो घर पे, नहीं तो आसपास की जगहों पर ज़रूर लगाने चाहिए। प्यारे बच्चों, इन सभी औषधीय पौधों के बारे में हम प्राय जानकारी प्राप्त करते रहते हैं, देखते रहते हैं। लेकिन एक बात हमेशा ध्यान रखिए, इन पौधों का इस्तेमाल भी किसी के निरीक्षण में किया जाए, किसी ऐसे व्यक्ति के निरीक्षण में जिसे इनके बारे में अच्छे भली प्रकार जानकारी हो, तभी यह हमारे लिए लाभकारी रहते हैं। धन्यवाद। आशा करती हूँ आपको ये वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा।